Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NVS Navodaya Vidyalaya Samiti की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के online form fill up process के बारे में। आप कैसे मोबाइल से आवेदन कर सकते हैं, जो कि फ्रेंड्स वैकेंसी यहां पर निकाली गई है NVS Recruitment 2022 के लिए, जो कि फ्रेंड्स 1925 पोस्ट के लिए रहेंगी, नॉन टीचिंग पोस्ट, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस वैकेंसी वाइज नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आपको jobrasta डॉट कॉम पर या फिर NVS की ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगी। अगर आप एप्लीकेबल हैं, अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप मोबाइल से भी अप्लाई कर सकते हैं। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है, जहां से आप इसमें आवेदन करते हैं Navodaya Vidyalaya Samiti का, जिसमें सबसे पहले आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट दी गई है, जिसमें 10 फरवरी 2022 तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ पर दिया गया है आपको इंस्ट्रक्शंस, इंस्ट्रक्शंस को आप रीड आउट कर सकते हैं। सबसे पहले आपको I agree पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको स्टार्ट पर क्लिक करना है रजिस्ट्रेशन करने के लिए। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको कुछ यहाँ पर स्टेप, यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस देखने को मिलेंगे। इंस्ट्रक्शंस को आप रीड आउट कर सकते हैं और क्लोज कर सकते हैं। इसके बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, तो आप यहाँ से जो पोस्ट के नेम है वो आपको दिए गए हैं, वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर पोस्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको देखिए आपका नाम देना है, आपका मोबाइल नंबर आपको एंटर करना है और आपकी मेल आईडी आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। तो ये फ्रेंड्स तीन चीजें आपको फिल करनी है, आपका नाम, आपका मोबाइल नंबर और आपकी मेल आईडी। और ध्यान रखिएगा mobile number, mail ID active and valid होने चाहिए, क्योंकि आईडी एंड पासवर्ड आपको इन पर ही मिलेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स जो ये सिक्योरिटी कोड या कैप्चा कोड दिया गया है ये आपको फिल करना है और उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको नीचे एक ऑप्शन मिलता है सबमिट का, आप यहाँ से सबमिट कर सकते हैं। और सबमिट करने के बाद आपको आपका जो लॉगिन आईडी है वो मिल जाएगा और पासवर्ड आपको आपकी मेल आईडी पर या मोबाइल पर सेंड कर दिया जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स जो नेक्स्ट स्टेप आपका होगा वो फ्रेंड्स यहाँ पर इसके पोर्टल पर है। पोर्टल पर यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिलता है ऑलरेडी रजिस्टर्ड कैंडिडेट का, क्लिक here to login. आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है लॉगिन करने के लिए। इसमें आपको देखिए लॉगिन के लिए यूजर आईडी एंड पासवर्ड चाहिए। जैसा मैंने कहा रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको यूजर आईडी एंड पासवर्ड मिल जाते हैं आपकी मेल आईडी और मोबाइल पर, वो फिल करना है आपको और उसके बाद इस कैप्चा कोड को फिल करके आपको लॉगिन कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स जब आप यहाँ पर लॉगिन कर जाते हैं अपने पोर्टल पर, तो यहाँ पर देखिए राइट हैंड साइड में आपको मोबाइल में एक ऑप्शन मिलता है गो टू एप्लीकेशन फॉर्म का। अब देखिए मान लीजिए अगर आपको आपके ब्राउजर में, अगर आप क्रोम या फिर फायरफॉक्स यूज कर रहे हैं अपने मोबाइल में, तो आपको ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। आपको करना क्या है, आपको फ्रेंड्स आपके जो आपका प्ले स्टोर है मोबाइल में उसमें जाना है और वहां पर आपको डाउनलोड करना है Puffin web browser. Puffin web browser जब आप यूज करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स जब आप यहां पर लॉगिन करेंगे तो फ्रेंड्स आपको देखिए गो टू एप्लीकेशन फॉर्म का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसके साथ साथ फ्रेंड्स आपको यहाँ पर राइट हैंड साइड पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए रिक्वेस्ट डेस्कटॉप साइट का एक ऑप्शन है, तो आपको डेस्कटॉप साइट मोड में ये फॉर्म को ओपन करना होगा। उसके बाद ही आपको ये गो टू एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है अगर आप मोबाइल से फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो पफिन ब्राउजर आपको यूज करना है और आपको डेस्कटॉप मोड में ये यूज करना होगा। उसके बाद ही गो टू एप्लीकेशन फॉर्म पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस पेज ओपन होगा। इंस्ट्रक्शंस पेज जब यहाँ पर आपका ओपन हो जाएगा, इसके बाद ही आप इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर कुछ डिटेल्स हैं जो कि आपको यहाँ पर फिलअप मिलेंगी, वो आपको यहाँ पर ऐसे ही रहने देनी है। इसके बाद कैटेगरी है तो आपकी जो भी कैटेगरी है एस सी एस टी जनरल वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद जेंडर का ऑप्शन है तो जेंडर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, तो आपका जो जेंडर होगा वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद नीचे आपका जो है डेट ऑफ बर्थ, तो आपका जो एज क्राइटेरिया है वो आप इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका जो भी एज है वो आप यहां से सेलेक्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आपका जो एज क्राइटेरिया है वो फ्रेंड्स यहां पर काउंट होकर आ जाएगा 10 फरवरी 2022 को। इसके बाद है आपका एग्जाम सिटी, तो आपके अकॉर्डिंग जो भी आप अपना एग्जाम सिटी यहां पर लेना चाहते हैं तो देखिए आपको यहां पर पूरी लिस्ट दी गई है। आपके अकॉर्डिंग जो भी अपना एग्जाम सेंटर आप लेना चाहें वो आप ले सकते हैं और तीन सेंटर्स की चॉइस आपको यहां पर देनी होगी। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी आप एग्जाम सेंटर यहां लेना चाहें वो आप ले लेंगे। इसके बाद नीचे फ्रेंड्स ऑप्शन है पीएच कैंडिडेट का, अगर आप इसमें आते हैं तो यस करेंगे। डिसेबिलिटी टाइप आपको सेलेक्ट करना है, कौन सी डिसेबिलिटी आपके पास है वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप यहाँ पर इसको नो कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये आपके अकॉर्डिंग जो है डिपेंड करता है कि आपका कौन सा ऑप्शन आपके लिए एप्लीकेबल है, नहीं है तो सिंपली आप नो कर देंगे। ऐसे ही एक्स सर्विसमैन अगर आप हैं तो यस या नो कर सकते हैं। अगर आप एनवीएस में वर्किंग है या फिर आप यहाँ पर डोमिसाइल आपका जम्मू एंड कश्मीर था इस टाइम के दौरान तो यस या नो कर सकते हैं। तीन साल की कंटिन्यूस सर्विस आपने की है तो आप यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद ही आप यहां से सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहां पर डाटा सक्सेसफुल होने के बाद आपका ऑप्शन जो नेक्स्ट आएगा वो है फ्रेंड्स आपके यहां पर नाम का। तो यहां पर आपको आपका फादर नेम, आपको मदर नेम और आपकी नेशनलिटी यहां पर सेलेक्ट करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स यहां पर है आपका एड्रेस सेक्शन और ये है आपका प्रेजेंट एड्रेस। तो आपका जो भी प्रेजेंट एड्रेस है वो फ्रेंड्स आप यहां पर टाइप कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जब आप टाइप करते हैं तो ध्यान रखिएगा कैपिटल लेटर ही आपको यहाँ पर यूज करने हैं। इसके बाद है आपकी कंट्री का ऑप्शन, आपको कंट्री चूज करनी है, आपका स्टेट आपको चूज करना है, किस स्टेट से आप इसको अप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स क्योंकि मैंने ये फॉर्म को लैंडस्केप मोड में लिया है तो इसलिए थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है। अगर आप यहाँ पर इसके पोर्ट्रेट मोड में फॉर्म को फिल करेंगे तो आपको इतनी प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं आएगी। तो इसके बाद अपना जो स्टेट है, उसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट है, आपका जो पिन कोड है वो आपको यहाँ पर फिल करना होगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है कि अगर आपका present and permanent address same है तो आप यस पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर पाएंगे। इसके बाद ही आप यहाँ से इस डाटा को सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके बाद आता है आपका क्वालिफिकेशन सेक्शन। क्वालिफिकेशन में देखिए जो आपका मैंडेटरी है वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर फिल करना होगा। जैसे यहाँ पर टेंथ की डिटेल आपकी मैंडेटरी है तो सबसे पहले आपको देना है आपके बोर्ड का नाम। तो आपका जो भी बोर्ड का नाम है वो आप यहाँ एंटर करेंगे और कैपिटल लेटर्स में ये एंटर आपको करना होगा। इसके बाद है आपका ईयर ऑफ पासिंग, आपने इसको कब पास किया है, तो आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका पासिंग ईयर है तो आपको यहाँ पर पासिंग ईयर के जो है फॉर्मेट मिल जाते हैं, आप उसे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है इंस्टीट्यूट नेम, मतलब किस स्कूल से आपने पास किया है, और सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन। तो आप चाहें तो आप यहाँ पर मैथ, इंग्लिश, हिंदी जो भी आपकी सब्जेक्ट है वो आप दे सकते हैं।
और आप चाहें तो ऑल जनरल सब्जेक्ट यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन है सेलेक्ट इन द फॉलोइंग में, तो परसेंटेज है तो परसेंटेज, सीजीपीए है तो सीजीपीए आप यहाँ पर अपनी एंटर कर पाएंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये एंटर करने के बाद यहाँ पर नीचे है इंटरमीडिएट मतलब ट्वेल्थ की डिटेल, तो आपकी ट्वेल्थ की डिटेल आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। सेम बोर्ड का नाम, ईयर ऑफ पासिंग, इंस्टीट्यूट का नाम, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन, आपका यहाँ पर परसेंटेज सिस्टम है, सीजीपीए है, कोई डिग्री है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। एक्सपीरियंस मैंडेटरी नहीं है इस पोस्ट के लिए, अगर फिर भी आप देना चाहें तो आप प्लस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी पोस्ट का नाम, ऑर्गेनाइजेशन का नाम, किस टाइप की ऑर्गेनाइजेशन है, पेमेंट क्या है, ड्यूटीज आपने क्या क्या की थी, आपका ग्रेड पे लेवल क्या है और कब से कब तक आपने काम किया। नहीं तो आप इसे यहाँ पर अनटिक रहने देंगे और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। आपका जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो आपका ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए डॉक्यूमेंट टू बी अपलोडेड में आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने हैं जेपीजी फॉर्मेट में। क्लिक here to upload पर आपको क्लिक करना होगा। फाइल की जो साइज है वो हंड्रेड केबी से कम होनी चाहिए और ये आप जेपीजी फॉर्मेट में ही अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स फाइल अपलोड होने के बाद जब आपको ये जो है अपलोडेड का मैसेज मिल जाएगा, इसके बाद आप नीचे आएंगे, इससे सिक्योरिटी कोड को फिल करेंगे और यहाँ से I agree करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स एक ऑप्शन है आपका प्रीव्यू का, तो आपको यहाँ पर प्रीव्यू चेक करना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो आपने डिटेल्स फिल की है या आप प्रीव्यू के माध्यम से चेक कर सकते हैं। कोई भी अगर आपको लगता है कोई आपने गलती कर दी है प्रीव्यू में तो आप उसे सही कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है प्रीव्यू में तो आप यहाँ से इसे ओके कर सकते हैं। पर ध्यान रखिएगा प्रीव्यू को चेक करना बहुत ज़रूरी है और उसके बाद ही आप यहाँ से इसे सबमिट करेंगे, क्योंकि सबमिट करने के बाद आप इसमें कोई भी एडिट नहीं कर पाएंगे। अगर आपका पेमेंट लगता है तो आप पेमेंट गेटवे किसी भी बैंक के यूपीआई से, किसी बैंक के डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से, नेट बैंकिंग से अपने पेमेंट को कंफर्म कर सकते हैं और उसके बाद अपने फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। पेमेंट नहीं लगता है तो आप डायरेक्टली सबमिट करेंगे और उसके बाद यहां से ओके आप कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहां से I agree करना है। I agree करने के बाद आपको यहां पर थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा और इसके बाद आपको एक मैसेज मिलेगा, your application form has been submitted successfully. आप इसे क्लोज कर देंगे और राइट हैंड साइड पे ऊपर की तरफ आपको प्रिंट का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहां से अपना प्रिंट आउट निकालकर अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो फ्रेंड्स मैंने आपको फुल प्रोसेस यहां पर बता दी है कैसे आप Navodaya Vidyalaya Samiti का फॉर्म मोबाइल से फिल कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.